चलो जी जुक की चलो ये रेंग की चलो पर चलो क्यूंकि जगह है इतनी ही इस गूफा में ये है चैनल रेंग ए और मैं हूँ रैना वैसे तो हिंदुस्तान में कई मशूर गूफा मंदिर होंगे जैसे कि अमरनाथ वैशन देवी की गूफा पर मैं आपको वहाँ नहीं बलकि एक ऐसी गुफा में ले जा रहा हूँ जो लगती है कुछ-कुछ वैशन देवी जैसी पर है वे कुछ और ही यानी सुआहा माता की गुफा इसकारण से आपको इसकी लोकेशन गूगल मैपस पे बिलकुल भी नहीं मिलेगी पर मैने उसे बहुत मुशकल से लोकेट कर ही लिया है और दे दिया है लिंक लोकेशन का नीचे डिस्क्रिप्षन में तो इस धाम पर जाने के लिए आपको सबसे पहले जमूश शहर पहुँचना होगा और यहां से आपको पहुँचना पढ़ेगा बंतलाब होते हुए जंडियाल गाओं जंडियाल पहुँचते ही आपको राइट साइड को मुड्ना होगा और सामने देख जाएगा आपको उपर वो बोर्ड जिस पर लिखा हुआ है शोआ माता के बारे में अभी हम आए हैं उस रस्ते से और जाएंगे इस रस्ते पे तो मैं चड़ जाता हूँ गाड़ी में और बढ़ता हूँ आगे कुछ किलो मेटर तक ऐसे ही गाओं में से गुजरते हुए आप पहुँच जाएंगे पहाड़ी रस्ते पे जहां से आप देख पाएंगे उपर से आसपास का नजारा नजारा देखते हुए और ऐसे ही जिगजग रस्ते पे चलते हुए कुछ किलो मीटर बाद आप पहुंच जाएंगे गुफा के नजदीक यहां पर और यहां से आगे आपको चलना पड़ेगा पैदल वहां से हम आए थे और अब जाएंगे इन सीडियों से मंदर की डेवडी की और यहां से आगे जो आप यह लाल रस्ता देख रहे हैं इसी के कारण मैं डून पाया इस जगह को गुगल मैप्स पे वरना तो मंदर गुफा के अंदर है और आसपास के स्ट्रक्चर हैं पेड़ों की च्छाओं में जिस कारण से गुगल मैप्स में वो दिख ही नहीं रहे हैं वो रहा यहां का में गेट आगे हमें और थोड़ा सा चलना पड़ेगा इस लाल रस्ते पे पर ज्यादा नहीं जरा इस च्छत से बनी हुई चट्टान को देखिए और लेफ्ट पर भी है अच्छा खासा नजारा अब हम फटा फट से पहुंचाते हैं मंदर के पास यह लो जी पहुंच गए अब जाना है सीडियों से उपर गुफा तक नमस्कार पंड़े जी यह रहा गुफा का दर्वाज़ा अच्छा का दर्वाज़ा चलिए जी अब गुफा के अंदर चलते हैं पर यहां तो पंड़े जी बोग लगा रहे हैं उस सब खाने का जो बनाया गया है आज बंडारे की तोर पे श्रदालों को खिलाने के लिए तो जब तक वो अंदर जाते हैं तब तक आप वीडियो लाइक करें शेयर करें चैनल स इंस्टाग्राम पे मुझे फालो कीजिए इस एडरस यानि यूट्यूबर अंडर स्कोर रें अंडर स्कोर ए पे इस चैनल के बारे में बाकी इंफॉर्मेशन पाने के लिए गुफा संकरी होने के कारण मुझे अंदर गुषने में परिशानी तो हो रही है क्योंकि मेरे ए लो जी पहुंच गए हम गुफा मंदर के गर्ब ग्रह में यहां भी वैशनो देवी के गुफा की तरह देवियां पिंडी रूप में हैं चलिए पन्डी जेसे ही जानते हैं इनके बारे में और कराते हैं आपको दर्शन उनका कि मृता के अपिछन है यह है ज्वा मता और चीट फिशनम पिंडी हैए इसकी दो आक्रियाओ अपनेट्रविधिया अआप की पांच पिंडीया है मता की वैशनो देवी में है माता तीन ही पिंडियों के रूप में पर यहां पे है पांच वो हैं शोहा माता, वैशनो माता, महा काली, महा लक्ष्मी और मा सरस्वती बाकी सब के बारे में तो आपने सुना होगा पर शायद शोहा माता के बारे में आपने सुना नहो आप इसे कन्फ्यूज न करियेगा सौहा देवी के साथ जो हैं अगनी देवता की पत्नी और जिनका नाम हम बार बार लेते हैं ये गिमें आहुती देते हुए पर इनके बारे में कुछ का कहना है कि ये हैं ब्रहमा जी की दूसरी पत्नी वैसे ब्रहमा जी की दूसरी पत्नी का नाम है गाइत्री वही गाइत्री जिनका मंतर हर हिंदू जानता ही है यहां गुफा में हमें पणिजी ने एक और चीज दिखाई कि यहां से ये बून बून करके पानी टपकता रहता है नीचे आप शम्बू पे आप शम्बू यानी खुद ही प्रकट हुआ लिंगम पर अगर इसे साइंटिफिकली देखा जाए तो यह है स्टेलग माइट और स्टेलग टाइट अगर आप इसके बारे में जानते नहीं हैं तो आप गूगल पे चेक कर लीजेगा समझ जाएंगे चलिए जी दर्शन तो अच्छे से हो गया और यहां का सब कुछ दिखा भी दिया मैंने आपको अब चलते हैं बाहर दिखाते हैं आपको नजारा वहाँ का और एक और चीज़ यह पहुंच गए हम नीचे और आप देखिए अब नजारा आसपास का यहां से जो एक चीज़ आपको दिखानी बाकी रह गई थी वो है इस पेड़ के नीचे यानी बाउली पुराने जमाने में मंदरों के पास तो पानी का इंतिजाम रहता ही था चाहे वो किसी नदी के रूप में हो जरना हो कुआ हो या इस तरह से कोई बाउली हो आज कल तो नलके लगे हותे हैं तो ये था मेरा आज का वीडियो यहाँ से मैं निकल चलता हूं यहाँ से और जाता हूं किसी और डिस्टनीशन पर एक नया वीडियो आपके लिए बनाने के लिए पर आप बने रह सकते हैं मेरे साथ इन थमनेल्स के जरीए मेरा कोई और वीडियो देखके तो अगले वीडियो तक जुले नमशकार सत्सरी आकाल शो आमाता की जैश